हमारी एक लाइन ने ही ना कस्टमर का माइंड चेंज कर। तो पहली बार जिसने देखा ना यार यहाँ नौ सौ रुपये है, स्टडी करेंगे ना तो आपको बड़े सारे लूपहोल्स पता लगे कि क्या आपकी गाड़ी कमाई का पैसा दीमक ने खाया है। नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले तो मैं अपने व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स का हृदय की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं कि क्यू एंड ए सीरीज़ के अंतर्गत आप बहुत सारे सवाल पूछ रहे हैं और हम प्रयास कर रहे हैं कि आपके पूछे गए सवाल को अपनी अगली वीडियो में कंसीडर करें। हाँ, अगर अभी भी आपके मन में कोई प्रश्न है तो वो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हो सकता है अगला वीडियो आपके प्रश्न पर हो। तो आज हम बात करेंगे कि business में किस तरह से हम कंपटीशन को फिनिश करें और Monopoly क्रिएट करें। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आज हम जिस भी इंडस्ट्री में हैं, जिस भी business में हैं, जिस भी प्रोफेशन में हैं, हर जगह कंपटीशन है और कंपटीशन इतना बढ़ चुका है कि लोग कंपटीशन को फाइट करने के लिए ना ऐसे ऐसे तरीके अपना रहे हैं जैसे तरीके उनको कभी भी लाभ नहीं दे सकते। बहुत से लोग सोचते हैं एक्स्ट्रा डिस्काउंट दो तो आपको बेनिफिट हो जाएगा, आप जितना डिस्काउंट देंगे उतना ग्राहक आएगा। कई बार दोस्तों ऐसा देखा गया है कि खाली डिस्काउंट देने से बात नहीं बनेगी, क्योंकि जिस टेरिटरी में आप काम कर रहे हैं वहाँ कस्टमर लिमिटेड हैं, ज़रूरत है उनको लॉयल कस्टमर बनाने की। तो आज इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं कि अपने कंपटीशन को कैसे फिनिश करें और मार्केट में कैसे Monopoly क्रिएट करें ताकि आप बेताज बादशाह अपने व्यापार के, अपने प्रोफेशन के, अपने business के बन जाएं और आपका ब्रांड बड़े ब्रांड्स में शुमार होने लग जाए। इसी बारे में हम बात करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है, अगर आप अपनी इंडस्ट्री का कंपटीशन एक तरह से लगभग ख़त्म करना चाहते हैं तो आपको करना क्या है। सबसे पहले understand the marketing strategy of your competitor. आपका जो Competitor है ना, उसकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी को ध्यान से देखें, समझें कि वो किस तरह की मार्केटिंग स्ट्रेटेजी से अपने business को रन कर रहा है। जब आप मार्केटिंग स्ट्रेटेजी को स्टडी करेंगे ना तो आपको बहुत सारी बातें पता लगेंगी। नंबर वन, वो किस तरह से ब्रांडिंग कर रहा है, वो किस तरह से ऑफलाइन, ऑनलाइन, ई कॉमर्स या डायरेक्ट सेलिंग के जरिए अपने business को प्रमोट कर रहा है। आपको जब ये पता होगा कि मेरी इंडस्ट्री में मेरा ही Competitor किस किस तरह से अपने सेल्स वॉल्यूम को बढ़ाने के लिए मार्केटिंग कर रहा है, तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा उसकी स्ट्रेटेजी को बीट करनी। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, उसके डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क के बारे में जानें कि भाई उसका डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है कितना बड़ा। कई बार क्या होता है कि आप सोच रहे हैं कि मैं जिस टेरिटरी में हूँ वही मेरा कंपटीशन है, पर जो Competitor है उसने डिफरेंट डिफरेंट जगह पे अपने आउटलेट्स बना रखे हैं, यूनिट्स बना रखे हैं, जहां आप कंपटीशन में पहुंच ही नहीं पा रहे। तो आपको लग रहा है कि मैं उसकी कंपनी को टक्कर दे रहा हूं कंपटीशन में, जबकि आप केवल एक यूनिट को टक्कर दे रहे हैं कंपटीशन में। ये समझना बड़ा इंपॉर्टेंट है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात क्या है, know the product of the competitor. अपने Competitor के प्रोडक्ट को जानें। और आप कहेंगे कि भाई जो मेरा प्रोडक्ट है वैसे ही प्रोडक्ट मेरा Competitor बना रहा है, ऐसा कभी नहीं होता है। बहुत सारे वेरिएशंस हैं, बहुत सारे डिफरेंशिएशन हैं। आप जब उसको स्टडी करेंगे ना तो आपको बड़े सारे लूपहोल्स पता लगेंगे। नंबर वन, उसकी क्वालिटी किस तरह की है, किस क्वालिटी का प्रोडक्ट बना रहा है, क्या वो आपकी क्वालिटी को मैच करती है या आपकी क्वालिटी से अपग्रेड क्वालिटी है या आपकी क्वालिटी से डाउनग्रेड क्वालिटी है, ये जरूर चेक करें। उसकी क्वांटिटी कितनी है, मैंने एक ये पता क्वांटिटी क्यों लिखा है यहाँ पर, मैंने एक business में देखा कि एक शॉपकीपर ने एडवर्टीजमेंट लगाया कि बर्फी नौ सौ रुपये किलो, बर्फी नौ सौ रुपये पर केजी, छोटा सा पर केजी लिखा हुआ था, और दूसरे ने लगाया कि बर्फी seven hundred rupee oblique eight hundred grams, आठ सौ ग्राम की कीमत उसने दी हुई थी। तो पहली बार जिसने देखा ना यार यहाँ नौ सौ रुपये हैं, यहाँ कम पैसे हैं, तो वो वहाँ पर जाना पसंद करेगा। बाद में पता लगेगा कि आठ सौ, क्योंकि हो सकता है उसने वहाँ वन के जी ना पड़ा हो। तो कई बार आप ऐसी डिज़ाइन करते हैं कि आपके कस्टमर जो होते हैं ना, वो आपकी उस एडवर्टीजमेंट, उसकी ब्रांडिंग को देखकर आपकी तरफ आकर्षित हो जाता है। तो आप सबसे पहले जानो कि आपके प्रोडक्ट, आपके Competitor की क्वालिटी क्या है, उसकी क्वांटिटी क्या है, उसकी पैकेजिंग स्ट्रेटेजी क्या है और उसके प्राइसिंग क्या है। कई बार देखने में सिमिलर प्राइस लगता है पर उसकी क्वांटिटी कम होती है। कई बार प्राइस डाउन लगता है तो उसकी क्वालिटी डाउन होती है। कई बार प्राइस हाई लगता है तो हमें लगता है कि उसकी क्वालिटी भी हाई होगी, पर ऐसा हमेशा नहीं होता। कहने की बात यह है कि अपने Competitor की पूरी की पूरी स्ट्रेटेजी को स्टडी करें। वो महाभारत में भगवान श्री कृष्ण ने भी एक बात कही थी, उन्होंने कहा था कि अगर आप अपने प्रतिद्वंदी को कमज़ोर समझेंगे तो आपके हारने की आशंका है। सबसे पहले अपने प्रतिद्वंदी की शक्तियों को पहचानो। यही बात business पर लागू होती है। आपका Competitor जो है ना, उसकी शक्तियों को पहचानो, उसकी स्ट्रेटेजी को पहचानो, उसके प्रोडक्ट को, उसकी प्राइसिंग को, उसकी ब्रांडिंग को, उसकी प्रमोशन की स्ट्रेटेजी को। कई बार ये देखा गया है कि आपका प्रोडक्ट भी बेहतर है, प्राइस भी बेहतर है, क्वालिटी भी बेहतर है, क्वांटिटी भी बेहतर है, पर आपकी जो पैकेजिंग स्ट्रेटेजी है ना, वो दूसरा बंदा जो पैकेजिंग करता है वो उसके सामने फीकी पड़ जाती है, जिसकी वजह से आपकी सेल घट जाती है और आप कंपटीशन में हार मान जाते हैं। देखो ना कि एक ही तरह के प्रोडक्ट की सिर्फ पैकिंग चेंज करके उसके प्राइस में कितना बड़ा डिफरेंस हो जाता है। तो ये आपको देखना बहुत ज़रूरी है। दूसरी जो इंपॉर्टेंट बात है, focus on your customers pain points. आपके प्रोडक्ट को लेके आपके कस्टमर का पेन पॉइंट क्या है। जैसे हमारी इंडस्ट्री में, हमारी stainless steel modular kitchen industry है, हमने देखा मॉड्यूलर किचन इंडस्ट्री का पेन क्या है। बंदा लाखों रुपए लगाकर मॉड्यूलर किचन बनाता है, थोड़े दिन में दीमक खा जाता है। तो हमने इस बात को पकड़ लिया, हमने एडवर्टीजमेंट ही ऐसे ऐसे करना शुरू किया कि क्या आपकी गाड़ी कमाई का पैसा दीमक ने खाया है, अगर हाँ तो कॉन्ट लगवाएं स्टील किचन। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। हमारी एक लाइन ने ही ना कस्टमर का माइंड चेंज कर दिया, यार वुड किचन लगाऊंगा दीमक खा जाएगा, इससे अच्छा तो स्टील किचन लगाओ, लॉन्ग लाइफ फ्री हो जाओ। तो बहुत सारे डायलॉग्स हमने डिज़ाइन किए। कहते हैं ना स्लोगन होता है, एक तरह से जिंगल लाइन होती है हर कंपनी की, तो अपनी जिंगल लाइन डिसाइड करें। उसके बाद find a niche in the market via story telling and specialization. आज ना कस्टमर का जो लॉयल्टी बिल्ड होता है ना, वो एक स्टोरी टेलिंग की वजह से होता है। आप देखो कि रतन टाटा के बारे में कितनी स्टोरीज बहुत ज़्यादा फेमस हैं, जिसकी वजह से लोगों का फेथ उनके प्रति बढ़ता जाता है, उनकी कंपनी और उनके प्रोडक्ट के प्रति बढ़ता जाता है। इसी तरह से स्टोरी टेलिंग में ना हम बात जो करते हैं, जैसे स्टारबक्स की स्टोरी टेलिंग अलग तरह से है, मैकडोनल्ड की अलग तरह से है। अब लेटेस्ट अगर आप देखें एम बी ए चाय वाला, तो वो स्टोरी टेलिंग के माध्यम से अपने आप को प्रमोट कर रहा है। और उसका स्पेशलाइजेशन क्या है। हर कंपनी ना बहुत सारे प्रोडक्ट बनाती है, लेकिन कोई ना कोई एक प्रोडक्ट फ्लैगशिप प्रोडक्ट होता है जो उस पूरी कंपनी को नए नए आयाम तक ले जाता है, नई दिशा तक ले जाता है, नई सक्सेस तक ले जाता है। जैसे कराची बेकरी का फ्लैगशिप प्रोडक्ट क्या है? Fruit biscuit. जितनी सेल फ्रूट बिस्किट की है वो सारा का सारा टर्नओवर बाकी सारी चीज़ों का मिला ले तो भी फ्रूट बिस्किट के टर्नओवर को वो बीट नहीं कर पाता है। तो फ्लैगशिप प्रोडक्ट क्या है, अपना स्पेशलाइजेशन जरूर जाने। उसके बाद set competitive price offer and scheme. कुछ ऐसा करें, खाली बात प्राइस डिस्काउंट की नहीं होती है, कुछ ऐसा सेट करें आपका प्राइस कि वहां पर आपका डिस्काउंट स्कीम भी हो, ऑफर भी हो, स्कीम्स भी हो। जैसे एनुअल मेंबरशिप। अब एक बात बताता हूं आपको, बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है। आपको लगेगा एनुअल मेंबरशिप का फायदा क्या है, डिस्काउंट देना पड़ता है। एक कंज्यूमर हर महीने उदाहरण के लिए आपसे एक किलो चीनी खरीदता है, तो साल में कितनी खरीदेगा? बारह किलो। तो जो भी प्राइस हुआ इंटू ट्वेल्व कर दो। अगर आपने ये कहा कि भाई साल में दस महीने के पैसे दो, बारह महीने चीनी खरीदो, वो आप कुछ भी डिज़ाइन कर सकते हैं। आप कॉस्ट देखिए कितनी बढ़ती है, तो कंज्यूमर को लगेगा यार मैं दस महीने के पैसे देके बारह महीने का प्रोडक्ट ले रहा हूँ, तो वो दस महीने का एडवांस आपको दे देगा, जिसकी वजह से आपके पास लिक्विडिटी बढ़ेगी। उस लिक्विडिटी को कहीं और इन्वेस्ट करके आप अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं, अच्छी ग्रोथ हासिल कर सकते हैं। आज बड़े बड़े बिल्डर्स क्या करते हैं, बहुत सारे फ्लैट्स, विलाज, फार्म हाउसेज पहले से बुक कर लेते हैं और उसी पैसे को इन्वेस्ट करके कंस्ट्रक्शन करते हैं, या उसी पैसे को शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं। अरे बैंक क्या करते हैं, जो पैसा आप बैंक को देते हैं, बैंक भी यही काम करता है, आपके दिए हुए पैसे को शेयर मार्केट में, म्यूचुअल फंड में, बैंक लोन में, प्रॉपर्टी लोन में, कार लोन में, इस तरह से लोन में बांटकर वहां से रिवेन्यू जनरेट करता है। मतलब business में रिवेन्यू जनरेट करने के लिए आपको एक्स्ट्रा फंड चाहिए और एनुअल मेंबरशिप देंगे तो एक्स्ट्रा फंड इकट्ठा होगा। लॉयल्टी बोनस, आपका कोई भी बायर अगर आपके साथ लॉयल है, वो रेगुलर आपसे बाइंग कर रहा है, तो कहते हैं ना कि ट्वेल्व मंथ स्कीम है और आपको लास्ट ट्वेल्थ मंथ में कंपनी की तरफ से एक्स्ट्रा प्रॉफिट ये होगा या एक्स्ट्रा बेनिफिट ये होगा, एक्स्ट्रा बोनस ये मिलेगा, तो ये लॉयल्टी बोनस के हिसाब से भी होता है। दूसरा रेफरल बेनिफिट, आज बहुत सारी कंपनीज क्या लगभग सभी कंपनी आपको रेफरल बेनिफिट देती है। क्या, जैसे मैं जाता हूँ कल्ट फिटनेस एक्सरसाइज करने के लिए जिम, तो वहाँ पर क्या है, अगर आप किसी को रेफर करते हैं तो या तो फिफ्टीन डेज आपको एक्सटेंड कर देंगे या फाइव हंड्रेड रुपये आपको एक्स्ट्रा दे देंगे। तो तरीका क्या है कि हमने वहाँ पर किसी को रेफर किया, इसकी वजह से हमारी मेंबरशिप पंद्रह दिन बढ़ गई। दो लोगों का रेफर किया तो वन मंथ की मेंबरशिप बढ़ गई। इसका मतलब उन्होंने एक ऐसी स्ट्रेटेजी अपनाई जहां पर लोग आपको रेफरेंस देना शुरू करते हैं। फाइन। इसके अलावा फेस्टिव ऑफर, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। फेस्टिवल टाइम में ना लोगों का माइंडसेट ओपन होता है कि बड़ा खुल के पैसा खर्च करना है, नई नई चीज़ें खरीदनी है, नई नई चीज़ें लेके आनी है, और वहाँ पर वो देखते हैं कि फेस्टिव ऑफर क्या चल रही है, दिवाली ऑफर क्या है, न्यू ईयर ऑफर क्या है, वैलेंटाइन डे ऑफर क्या है। तो डिफरेंट डिफरेंट ऑफर्स निकालें, जैसा आपका प्रोडक्ट, जैसा आपका बायर, जैसा आपकी कंपनी, जैसा आपके प्राइस, उस हिसाब से आप रेफरल बेनिफिट्स अलग अलग निकाल सकते हैं। इसके अलावा ग्रो योर business नेटवर्क, ध्यान रखिए अगर आपको अपनी इंडस्ट्री में कंपटीशन को खत्म करना है ना, तो ग्रो योर business नेटवर्क। क्यों?
वही बात जो अभी Competitor के बारे में मैंने आपको बताई थी, आपके business का नेटवर्क अगर लिमिटेड है तो आप सामने वाले व्यक्ति से कंपटीशन में हार सकते हैं। लेकिन आप अपने business की मल्टीपल यूनिट्स कर लेते हैं, मतलब अपने franchisee, dealer, distributor, wholesaler, broker और एसोसिएट पार्टनर या किसी भी तरीके से लोगों के साथ business टाई अप कर लेते हैं, तो आप अपने नेटवर्क को बड़ा कर पाएंगे। जब नेटवर्क बड़ा होगा तो एक छोटा सा Competitor हर जगह आपसे कंपटीशन नहीं कर पाएगा, जिसकी वजह से वो आपसे कंपटीशन में हार जाएगा। दूसरी बात, जब आपका नेटवर्क बहुत बड़ा होगा तो आप रॉ मटेरियल भी ज़्यादा खरीदेंगे, जिसकी वजह से ज़्यादा डिस्काउंट आपको मिलेगा। ज़्यादा डिस्काउंट मिलेगा तो ज़्यादा प्रॉफिट होगा। इसीलिए नेटवर्क को ग्रो करने पर ज़रूर फोकस करें। और अपने business का नेटवर्क कैसे बनाते हैं, dealer, distributor, franchisee, super stockist, C and F, इसके बारे में स्पेशल वीडियो मैंने मेरे चैनल पर दिया हुआ है, आप उस वीडियो को ज़रूर देख लें तो आपको पता लगेगा नेटवर्क कैसे बनाना है। मेरी कंपनी में भी मैंने सभी जगह फ्रेंचाइजी, डीलर, डिस्ट्रीब्यूटर बनाए हुए हैं, जिसकी वजह से छोटे छोटे प्लेयर हमारी कंपनी से फाइट कर ही नहीं पाते, ना प्राइस में, ना क्वालिटी में, ना सर्विसेज में और ना ही नेटवर्क में। तो नेटवर्क आपको नेटवर्थ देता है, ये समझना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद प्रोवाइड ग्रेट कस्टमर सर्विस या कस्टमर एक्सपीरियंस। अपने कस्टमर को ना एक ऐसा एक्सपीरियंस दें जैसा एक्सपीरियंस आपके Competitor ने नहीं दिया। मतलब बहुत सारे ब्रांड्स वो क्या करते हैं कि आपने एक जगह की मेंबरशिप ली है, आप ऑल ओवर इंडिया कहीं भी जा सकते हैं। जैसे एनी टाइम फिटनेस है, आप किसी भी जिम में जा सकते हैं वहाँ पर। तो कस्टमर को क्या लगता है, मेरे को एक लिबर्टी ऑफ यूनिट्स मिल गई कि मैं एक जगह से दूसरी जगह जा सकता हूँ। मैं ट्रैवल कर रहा हूँ हैदराबाद तो वहाँ चला जाऊँगा, मैं गया हूँ चेन्नई तो वहाँ जिम चला जाऊँगा। तो कहने का मतलब आप वाइड नेटवर्क अगर देते हैं तब भी आप अपने कस्टमर के साथ ज़्यादा अच्छा business कर सकते हैं। इसीलिए तो ज़रूरी है अपना business नेटवर्क बढ़ाने की। नेटवर्क बड़ा होगा तो आपका कस्टमर आपसे ज़्यादा जुड़ा रहेगा और उसको भी एक गर्व फील होता है कि भाई ठीक है, मैं इस बड़े ब्रांड से प्रोडक्ट ले रहा हूँ। क्यों ऐसा होता है कि लोग ब्रांडेड चीज़ लेते हैं और शो ऑफ करते हैं? क्योंकि उनको पता है कि वो बड़ा नेटवर्क है, बड़ा ब्रांड है, जिस बड़े ब्रांड की वजह से उनको लगता है कि हमारा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ गया है। तो ये फीलिंग अपने कस्टमर को आने दें, उनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करें, उनको बेस्ट सर्विस दें, आसानी से आपका business तेज़ी से बढ़ता जाएगा, कंपटीशन खत्म होता जाएगा। और एक इंपॉर्टेंट बात, क्रिएट मोनोपोली। आप किस तरह से मोनोपोली क्रिएट करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर प्ले करता है। लेकिन फ्रेंड्स, आज के समय में ना कंपटीशन इतना ज़्यादा है कि कोई एक कंपनी 100% मोनोपोली क्रिएट नहीं कर सकती। हाँ, अगर आपने कंपटीशन को ख़त्म किया, इन सभी फार्मूलों को अडॉप्ट किया, तो आप एक बड़ा business नेटवर्क बना पाएंगे। और कई क्षेत्र ऐसे होंगे जहां पर आप अकेले होंगे, मतलब वहां के आप राजा होंगे, वहां के आप प्लेयर होंगे। जैसे एप्पल जैसी कंपनी भी मार्केट का तीन परसेंट शेयर ही ऑक्यूपाई कर पाती है। कहते हैं ना एप्पल बहुत बड़ा ब्रांड है, उसके बाद भी तीन परसेंट मार्केट शेयर है। बहुत सारी कंपनी, सैमसंग के पास thirty two percent market share है, वीवो प्लस ओप्पो के पास मिला के लगभग बारह परसेंट का मार्केट शेयर है, सात परसेंट का मार्केट शेयर बाकी इधर स्मॉल स्केल ब्रांड्स पर है। तो ऐसा नहीं है कि आप हंड्रेड परसेंट मोनोपोली कर देंगे, पर नेटवर्क बड़ा होगा तो नेटवर्थ बड़ी होगी, नेटवर्थ बड़ी होगी तो आपका business का टेरिटरी वो भी बहुत ज़्यादा एक्सपेंड हो चुका होगा, जिसकी वजह से कई क्षेत्र में हंड्रेड परसेंट मोनोपोली होगी, कहीं पर सेवेंटी होगी, कहीं पर थर्टी होगी, पर मोनोपोली आप आसानी से क्रिएट कर पाएंगे। ये बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स इन बातों को समझना, क्योंकि जो भी इंफॉर्मेशन मैं आपके लिए लेकर आया हूँ ना, वो प्रैक्टिकली अपने business में इंप्लीमेंट करता हूँ मैं। मेटास ओवरसीज लिमिटेड को हमने इसी तरीके से ग्रो किया है, और यदि आप इन प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस को अपने business में इंप्लीमेंट करेंगे तो आपको बहुत ग्रोथ मिलेगी। ज़रूरत है चीज़ों को सुनने की, समझने की, अमल करने की और एक नया business क्रिएट करने की। फ्रेंड्स, अपने business टाइम से ना बहुत सारा एक्स्ट्रा टाइम मैं निकालता हूँ इन वीडियोस को बनाने के लिए, क्योंकि मैंने देखा कि हमारे देश में बड़े बड़े industrialist, businessman, manufacturer, trader, exporter, importer काम करते हैं, लेकिन उसका सीक्रेट लोगों के साथ शेयर नहीं करते। कहीं ऐसा ना हो कि दूसरे लोग भी डेवलप हो जाएं। लेकिन मेरे जीवन का उद्देश्य है कि भारत के हर घर से एक सफल बिजनेसमैन तैयार हो सके, इसीलिए मैं ये वीडियोस आप लोगों के लिए बनाता हूँ। फिर भी यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो वो प्रश्न मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए Mettas club doctor Amit Maheshwari का चैनल सब्सक्राइब करें। बहुत सारे business वीडियो यहाँ आपको मिलने वाली हैं और ये वीडियोस अपने उन फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें जो अपने business को डेवलप करना चाहते हैं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।